मेरे पीछे आप ये जो एलिवेशन देख रहे हैं, इस एलिवेशन को देख के इसमें स्ट्रिप लाइट हम लोगों ने यूज़ करी है। हम लोगों ने रूफ पे भी जो मेरी आउटर की जितनी भी आपको रूफ नज़र आ रही हैं उसमें भी हम लोगों ने जो है वो वुडन पैनलिंग करी है और लाइट्स जो है वो बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल की यूज़ करी है। इस एलिवेशन को देख के आपका भी मन एक बार ज़रूर करेगा कि मैं इस property को देखने आऊँ। तो मैं एकता EKAV GROUP से आज आपके लिए एक property लेके आई हूँ। ये जो property मैं आपके लिए लेके आई हूँ ये मेरे panchkula के 25 सेक्टर की कोठी है, 8 मरले की ये कोठी है। प्रॉपर अगर मैं इसमें बात करूँ, ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर पे आपको 4 BHK मिलने वाला है। ग्राउंड फ्लोर पे 2 BHK dry dining के साथ और फर्स्ट फ्लोर पे 2 BHK dry dining के साथ। दो ब्रदर्स हैं, मिलके कोठी लेना चाहते हैं तब भी ये आपके लिए कंसिडरेबल है। अगर आप 4 BHK लेना चाहते हैं तब भी ये आपके लिए कंसिडरेबल है। वर्क की बात करूं, प्रीमियम क्वालिटी के साथ बहुत ही आपको जो है वो अच्छा वर्क इसके अंदर मिल रहा है। नॉर्मली जब भी हम लोग इंटीरियर की बात करते हैं तो हमें अपना एंट्री गेट जो है वो इतना अच्छा नहीं मिलता है कोठियों में। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक छोटा गेट जो है वो आपको यहाँ पे कर्व शेप में ओपनेबल दिया है। उसके अलावा ये जो बड़ा गेट आप देख रहे हैं ये ओपनेबल नहीं है, ये रिवॉल्विंग है। तो उसकी वजह से क्या होता है, अगर आप अपनी छोटी गाड़ी अंदर पार्क कर रहे हैं तो आपको अगर इसको बड़ा बाहर बाहर अंदर बाहर खोलने का प्रॉब्लम नहीं रहने वाला है। ये हमारा गेट जो है वो ऐसे ही रिवॉल्विंग रहेगा। ये पूरा मेरा जो फ्रंट का एरिया है इसका काम होना अभी पेंडिंग है। इसमें आपको प्रॉपर जो है वो टाइल वर्क करके दिया जाएगा। बाकी पूरे घर में आपको जो है वो ग्रेनाइट के साथ टाइल वर्क अंदर मिल रहा है। जैसे मैंने आपको बताया था, बाहर भी आपको जो है एलिवेशन बहुत ही एलिगेंट मिल रहा है। ऐसे ही हम लोगों ने एंट्री पे भी जो है वो आपको वुडन पैनलिंग करके दी हुई है। प्रीमियम जो है वो पॉलिश के साथ आपको जितने भी हैं वो जाली के डोर जो हैं वो आपको प्री इंस्टॉल्ड इसमें मिल रहे हैं। चलिए जल्दी से चलते हैं घर के अंदर। घर की एंट्री पे अगर इंटीरियर ना मिले तो ऐसी कोठी का कोई भी फायदा नहीं होता। अब सबसे पहले बात करती हूँ मैं एंट्री की। मेरे फॉयर एरिया पे ही आपको वुडन वर्क जो है ये स्टार्ट हो जाता है। बहुत ही पॉलिश वर्क के साथ बहुत ही एलिगेंट लुक आपको दे रहा है। डोर की अगर मैं बात करूं, आपको डिजिटल लॉक जो है वो इसमें हम लोग pre installed as it is ही करके दे रहे हैं। ये भी आपको जो है वो पॉलिश डोर मिलने वाला है। अब हम चलते हैं एंट्री पे ही अपने ड्राइंग रूम एरिया की तरफ। तो ये आ जाता है एंट्री पे मेरा बिल्कुल सेपरेट और प्रॉपर प्राइवेसी के साथ मेरा ड्राइंग रूम एरिया। इसमें सारा काम जो है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डन हो चुका है। ये जो आप बॉक्सेस यहाँ पे पड़े देख रहे हैं ये सिर्फ इस वजह से है क्योंकि फाइनल फिनिशिंग का काम जो है वो इसमें अभी कंप्लीट हो रहा है। सबसे पहले मैं बात करती हूँ, ये मेरे पीछे जो आप देख पा रहे हैं ये पार्टीशन है।
इतनी बड़ी एलिगेंट अच्छी खुली पड़ी मतलब पार्टीशन आपको कहीं भी नहीं करके मिलेगी। इसी में हम लोगों ने कुछ ओपन शेल्फ्स दे दी, कुछ आपको इसमें हम लोगों ने ग्लास के साथ यूज करके दिया है, तो कुछ कवर्ड दे दिया, सो डेट आपको ना तो किचन विजिबल हो रही है ना ही आपका पूरा घर विजिबल हो पा रहा है। वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे हम लोगों ने आपको जो है वो ग्लास की विंडो दी है ताकि घर में आपके जो है वो प्रॉपर रोशनी रहती है। नेक्स्ट हम चलते हैं अपने ड्राइंग रूम से अपने डाइनिंग एरिया की तरफ। तो ये आ जाता है मेरा डाइनिंग एरिया। सबसे पहले मैं बात करूंगी डाइनिंग एरिया में फॉल सीलिंग की। फॉल सीलिंग आपको पूरे घर में, इनफैक्ट हर रूम में जो है वो डिफरेंट करके दी जाने वाली है। हर जगह पे आपको डिफरेंट लाइटिंग कंसेप्ट यहाँ पे मिलने वाला है। मेरे पीछे जो आप ये देख रहे हैं, ये बड़ा सा आपको एलईडी पैनल जो है वो आपके डाइनिंग एरिया में आपको मिलने वाला है। डाइनिंग एरिया में ही क्योंकि स्पेस अच्छी है, 8 marla है, डाइनिंग एरिया भी, भी हम लोगों ने ये छोटा सा कैबिनेट बनाया है। स्पेस को अच्छे से यूटिलाइज करने के लिए यहाँ पे हम लोगों ने ये आपको जो कैबिनेट बना के दिया है, ये आप अपना मंदिर बना सकते हैं अपने हिसाब से, इसको जो है जैसे मर्जी मूव भी कर सकते हैं। 8 मरले की कोठी जो है, अब बिल्कुल गेट के सामने जब आपका जो मंदिर आ जाता है तो वास्तु के हिसाब से भी ये जो है वो बहुत पॉजिटिव एनर्जी आपको जो है वो देता है घर में। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अपने किचन पार्ट की तरफ। मेरे पास यहाँ पे किचन में अगर आप देख पा रहे हैं, बहुत ही प्यारी बड़ी स्टोरेज वाइज किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये किचन जो है वो ऐसा नहीं लगेगा कि इसमें शायद ये कमी रह गई है। सबसे पहले हम बात करते हैं स्पेस की। यहाँ पे आपकी फ्रिज की स्पेस आ जाती है। उसके अलावा हम लोगों ने यहाँ पे जो है आपको माइक्रोवेव ओटीजी के लिए विकर बास्केट के साथ ये कैबिनेट दी है। एक हम लोगों ने शेल्फ आपको पैरेलल जो है यहाँ पे बना के दी है। नीचे हम लोगों ने एलईडी स्ट्रिप लगा के आपको दी है, ये भी आज के टाइम में बहुत ही डिमांड में रहता है। एक बड़ी शेल्फ आपको जो है वो यहाँ पे मिल रही है। पूरी जो किचन है इनोटेक्स के साथ बहुत ही अच्छा प्रीमियम जो है इनोटेक्स हार्ड आपको यूज करके दिया जाने वाला है। और वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से हम एंटर होते हैं अपने रेयर बालकनी की तरफ। बालकनी तो बोलना इसे थोड़ा सा जस्टिफाई नहीं करेगा, इस स्पेस को हम लोग बालकनी नहीं बोलते हैं, इसे हम अगर बोलते हैं तो हम बोलते हैं अपने घर का वेड़ा, जिसमें हम लोग अपना सुबह का शाम का टाइम कोई बच्चों के साथ प्लेइंग एरिया बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे बना सकते हैं। तो ये पूरा एरिया आपको जो है वो यहाँ पे मिलने वाला है। अब इस वेट एरिया में भी अगर आप देखेंगे तो हम लोगों ने ऊपर तक पूरी आपको जो है वो टाइल वर्क करके दिया है। उससे बेनिफिट क्या होता है कि आपको कोई भी जो है वो सीपेज का प्रॉब्लम नहीं आता है। यहीं पे हम लोगों ने आपको टैप का भी प्रोविजन दिया है, तो आपका एक वेट एरिया आपका बाहर भी हो गया, एक आपका अंदर भी हो गया। फंक्शन है, घर में कोई एक्स्ट्रा गेस्ट आते हैं तो आप दोनों पॉइंट को एज इट इज जो है वो यूज कर सकते हैं।
अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट बेडरूम की तरफ। ये 8 मरले का जो मेरे पास कोठी है, इसमें मेरे पास नीचे अगर आप ग्राउंड पे बात करेंगे ड्राई डाइनिंग के साथ 2 बेडरूम किचन नीचे आपको मिल जाता है। सेम आपको जो है वो ऊपर मिलने वाला है। ये आ जाता है मेरा फर्स्ट बेडरूम। मेरे फर्स्ट बेडरूम में अगर आप देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छी स्पेस है। बड़ा सा हम लोगों ने यहाँ पे आपको जो है विंडो दिया है, वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो रहता है। अब ये जो आप देख पा रहे हैं, ये पूरा जो आप मेरा वार्डरोब एरिया देख रहे हैं, ये आपको पूरा जो है वो इंटीरियर पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए माइका नहीं यूज किया है। सुपीरियर क्वालिटी में डीको के साथ आपको ये जो कैबिनेट्स मिल रहे हैं। सेम हम लोगों ने यहाँ पे आपको एलईडी पैनल जो है सेम कंट्रास्ट में आपको ये भी बना के दिया है। फॉल सीलिंग अगर आप इसमें देख पा रहे हैं, स्ट्रिप लाइट, एलईडी लाइट, आप हर तरह का जो लाइटिंग सिस्टम है हम लोगों ने हर चीज़ को यहाँ पे अलग वे से यूज़ किया है। नेक्स्ट हम लोग जो एक मेन प्रॉब्लम फेस करते हैं जब भी हम लोग कोई बनी हुई चीज़ देखते हैं तो उसमें हम फेस क्या करते हैं, हम फेस करते हैं अपने स्टोरेज पॉइंट को कि फीमेल्स को ज़्यादा ये रहता है कि मुझे कैबिनेट्स और चाहिए, मुझे कैबिनेट्स और चाहिए। तो आपको यहाँ पे इस पर्टिकुलर कोठी को देख के वो टेंशन नहीं होने वाली है। ये कैबिनेट मैंने आपको डबल कैबिनेट रूफ टॉप तक यहाँ दिखा दी है। सेम कैबिनेट मैं आपको यहाँ पे वॉशरूम में भी दे रही हूँ। तो अगर आप ये देख पा रहे हैं आपको डबल कैबिनेट जो है वो रूम में मिल रही है और डबल कैबिनेट ही आपको जो है मेरे वॉशरूम में भी मिल रही है। इसी के साथ हम लोग ये आपको ड्रेसिंग एरिया भी जो है वो पूरा बड़ा मिरर के साथ ड्रेसिंग एरिया भी स्टोरेज के साथ आपको यहीं पे बना के दे पा रहे हैं। प्रीमियम बाथ फिटिंग के साथ ये टेबल टॉप के साथ वैनिटी वैन। मेरे वॉशरूम का अगर आप मैं साइज आपको बताऊं तो साइज इतना अच्छा खासा साइज है, इतना प्यारा साइज है कि आपको इसमें ऐसा नहीं लगेगा कि हम छोटे से बॉक्स में हैं। नॉर्मली हम घर में जितना मिनी रूम अपना बनाना चाहते हैं उतना स्पेस का हम आपको यहाँ पे जो है वो वॉशरूम एरिया दे रहे हैं। यहाँ पे सीट और सिंक के अलावा आपको ये जो एरिया मिल रहा है यहाँ पे आप ग्लास पार्टीशन कर सकते हैं, प्रॉपर इसको कवर कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी खासी आपको यहाँ पे स्पेस मिल रही है। स्पेस के साथ साथ आपको जो चीज मिल रही है वो मिल रही है आपको प्रीमियम बाथ फिटिंग और प्रीमियम फर्स्ट बेडरूम में जैसे मैंने आपको बताया वेंटिलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से डोर का प्रोविजन आपको इसमें भी दिया जा रहा है जो आपकी रेयर बालकनी, रेयर वेड़े को असेस करता है।
क्वालिटी।
नेक्स्ट हम चलते हैं अपने सेकंड रूम की तरफ। मेरे ग्राउंड फ्लोर पे ये आ जाता है मेरा सेकंड बेडरूम। सेकंड बेडरूम में भी अगर आप देख पा रहे हैं आपको अच्छी खासी के साथ साथ हम स्टोरेज इसमें भी जो है आपको अच्छी खासी दे रहे हैं।
स्पेस के
ये मेरे जितने भी पल्ले हैं ये सारे डीको पेंट के साथ है। बार बार मैं क्वालिटी का इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि क्वालिटी ही प्राइस को जस्टिफाई करती है। इस वॉशरूम में भी आपको ये एक्स्ट्रा कबर्ड जो डोर के पीछे आप ये मेरे देख पा रहे हैं, ये एक्स्ट्रा कबर्ड रूफ टॉप तक हम लोग आपको एज इट इज ही बना के दे रहे हैं। तो आपको हर रूम में डबल स्टोरेज मिल रही है।
वो दिक्कत आपको बिल्कुल नहीं आने वाली है। मेरे इस वॉशरूम के यूएसपी ये है, जब वॉशरूम सारी तरफ से बंद हो जाता है तो उसमें दिक्कत आती है, अंदर स्मेल रहती है या कुछ रहता है। यहाँ पे हम लोगों ने रूफ टॉप तक इसको ओपन रखा है और रूफ पे हम लोगों ने जो है इसका एग्जॉस्ट भी इंस्टॉल किया हुआ है, ताकि आपके घर में सफोकेशन बिल्कुल आपको फील नहीं हो। अब यहीं से मैं आपको लेके चलती हूँ अपने सेकंड फ्लोर पे। अब मेरे सेकंड फ्लोर की जो स्टेयर्स हैं वो आउटर स्टेयर्स हैं। आउटर स्टेयर होने का आपको क्या बेनिफिट होने वाला है? वो बेनिफिट आपको ये होने वाला है कि अगर आप ग्राउंड फ्लोर यूज़ करना चाहते हैं और ऊपर का फ्लोर रेंट पे देना चाहते हैं तब भी आपके पास ये ऑप्शन रहती है। अगर आप दो ब्रदर्स हैं, जैसे आप मैं पहले भी आपको कुछ वीडियोस में बता चुकी हूँ, दो ब्रदर्स मिलके कोई property लेना चाहते हैं तब भी आप इस property को कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि मेरा ऊपर वाला फ्लोर भी एज इट इज ही बना हुआ है। ये मेरे यहाँ पे जो दो डोर आप देख पा रहे हैं, ये डोर जो है मेरी फ्रंट बालकनी को असेस करता है, जो मैं आपको बाद में दिखाने वाली हूँ। अभी हम चलते हैं अपने घर की मेन एंट्री की तरफ। सेम मैंने आपको बताया था, सेम डिट्टो कोई भी हम लोगों ने चेंजेस नहीं करे हैं। एंट्री पे आपको वही सेम जो है वो रूफ टॉप पे आपको वुड वर्क करके दिया जाने वाला है। ये आ जाता है मेरा drawing room area. Drawing room area भी आपको फॉल सीलिंग के साथ एज इट इज ही मिलने वाला है। वही सेम पार्टीशन हम लोगों ने यहाँ पे करके दी है, तो कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है जिसमें आपको कोई दिक्कत आने वाली हो। जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें दो ब्रदर्स अगर कोई property लेना चाहते हैं, पेरेंट्स बीच में ही रहना चाहते हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको दोनों फ्लोर पे बिल्कुल सेम डिट्टो काम मिल रहा है, डिट्टो स्पेस मिल रही है, हर चीज़ जो है वो आपको एज इट इज ही मिलने वाली है। ये सेम एलईडी पैनल बड़ा सा मैंने आपको बताया था, ये यहाँ पे भी हम लोग एज इट इज बना के दे रहे हैं। फॉल सीलिंग में यहाँ पे हम लोगों ने वुडन टच के साथ एलईडी लाइट्स जो हैं वो यहाँ पे इंस्टॉल करके आपको दी हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं अपने किचन पार्ट की तरफ। मेरी किचन जो आ जाती है स्टोरेज वाइज मैंने आपको बताया था, फ्रिज का स्पेस आपके पास यहाँ पे आ रहा है, माइक्रोवेव ओटीजी का स्पेस आपके पास यहाँ पे आ रहा है, डबल शेल्फ आपको यहाँ पे मिल पा रही है और प्रॉपर एलईडी लाइट्स जो यहाँ आपको नीचे मिल पा रही थी वो सेम आपको ऊपर भी मिल पा रही हैं। रेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आप अपना फर्स्ट फ्लोर रेंट आउट करना चाहते हैं तब भी panchkula के जो फ्लोर्स हैं इतनी सुपीरियर क्वालिटी में अगर आप बना के दे रहे हैं तो 35 टू 40,000 के अराउंड तो आप इसमें रेंट ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज 4 BHK आपको जो है वो यहाँ पे ये कोठी प्रॉपर मिल पा रही है। किचन के साथ ये आ जाती है मेरी किचन की बालकनी, जो मेरे सेकंड रूम को भी असेस करने वाली है और मेरी किचन को भी असेस करने वाली है। पूरी लेंथ में आपके पास ये बालकनी आ जाती है, जिसमें हम लोगों ने सारी जो है आपको जो ग्रिल है वो स्टील में आपको इंस्टॉल। अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट बेडरूम की तरफ।
करके दी है।
मेरा फर्स्ट बेडरूम भी आपको उतना ही स्पेशियस मिलने वाला है जितना कि मेरा ग्राउंड फ्लोर का आपको बेडरूम मिल रहा था।
सेम आपको डिट्टो एज इट इज़ जो है वो इसमें स्पेस मिल रही है, कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया हुआ है। कैबिनेट्स आपको जो है वो पूरी एज इट इज़ मिलने वाली है और इसमें भी आपको एलईडी पैनल जो है वो एज इट इज़ ही मिलने वाला है। फॉल सीलिंग आपको वैसे ही मिल रही है जैसे आपको नीचे मिल पा रही थी।
जैसे
डबल कैबिनेट्स आपको बाहर मिल रही थी, same double cabinets roof top तक जो है वो आपको वॉशरूम के अंदर भी मिल रही हैं। वॉशरूम के अंदर ही हम लोगों ने आपको ड्रेसिंग भी जो है वो इंस्टॉल करके दिया हुआ है। टेबल टॉप के साथ ये आपकी वैनिटी भी आपको जो है वो मिल रही है और यहीं पे आप अपना ग्लास पार्टीशन भी जो है वो इजीली कर पाएंगे। जैसा मिनी रूम मैंने आपको बताया था कि मैं आपको ग्राउंड फ्लोर पे दे रही हूँ, सेम मिनी रूम हम लोग जो है वो आपको फर्स्ट फ्लोर पे भी दे रहे हैं। अब हम चलते हैं अपने सेकंड बेडरूम की तरफ। मेरे फर्स्ट फ्लोर का ये आ जाता है मेरा सेकंड बेडरूम। सेकंड बेडरूम में भी आपको सेम स्टोरेज मिल रही है, डबल आपको स्टोरेज मिल रही है रूफ टॉप के साथ। फॉल सीलिंग आपको जो है वो इसमें एज इट इज़ ही करके दी जाने वाली है और ये एलईडी पैनल भी आपके इंटीरियर वर्क के अंदर इंक्लूड ही मिल रहा है आपको। इसमें भी अगर हम वॉशरूम में बात करेंगे तो ये वॉशरूम जो है वो आपको स्क्वायर शेप में आपको ये पूरा वॉशरूम मिल रहा है। रूफ तक हम लोगों ने पूरा इसमें आपको टाइल वर्क करके दिया हुआ है।
टेबल
टॉप के साथ हम लोगों ने वैनिटी इसमें आपको बना के दी रही है और जितनी भी हमारी फिटिंग्स हैं वो सारी जैगुआर की हम लोग आपको प्रोवाइड कर रहे हैं।
ये आ जाती है मेरी फ्रंट बालकनी, मेरे फर्स्ट फ्लोर की ये फ्रंट बालकनी।
ये मेरे फर्स्ट फ्लोर की फर्स्ट बालकनी आ जाती है जो मेरी फ्रंट साइड पे रहने वाली है। तो इसके सामने भी आपको जो है वो प्राइवेसी जो है वो प्रॉपर मिलती है, क्योंकि सामने वाली कोठी का फेसिंग जो है वो बिल्कुल दो ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो प्राइवेसी वाइज भी आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। panchkula में नॉर्मली हम लोग देखते हैं तो हमें 8 मरले की कोठी पहले तो जल्दी से मिलती नहीं है, ऊपर से फिर हम लोगों को इतना अच्छा प्यारा वर्क भी नहीं मिलता है। सो लास्ट में मैं आपको यही बोलना चाहूँगी, अगर आप मेरी ये ready to move कोठी को, 8 मरले की ready to move कोठी को लेना चाहते हैं, ब्रांड न्यू कोठी तो है ही है ये, कम जो इसके पास जो मार्केट की बात करें तो मार्केट भी इससे बहुत पास में है और एक पार्क भी जो हुडा का मेन पार्क है वो भी इसके नियर बाई है। तो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इसकी लोकेशन, इसका प्रीमियम क्वालिटी का वर्क, इसकी नियर बाय सारी एमिनिटीज़ का होना इसको मेन बनाता है। तो अगर आप इस कोठी को पर्टिकुलर ये न्यू बिल्डअप कोठी को लेना चाहते हैं तो जल्दी से जाइए नीचे दिए नंबर पे कॉल कीजिए। Ready to move इन्वेंट्री है, हमें भी नहीं पता इसकी डील कितनी जल्दी हो जाती है, तो आप ज-, आप देर मत कीजिए, आपको पसंद आ रही है तो जल्दी से जाइए नीचे दिए नंबर पे कॉल करीजिए, इसको विजिट करने का प्लान जल्दी से जल्दी कीजिए। ठीक है, माइंडसेट बाद में बनता है, पहले होता है कि हमें वो चीज़ पसंद आनी चाहिए, क्योंकि कोई भी प्रॉपर्टी हम लेंगे तो बाद में पहले उसको देखेंगे, अपने फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से उसका लोकेशन देखेंगे, उसकी क्वालिटी देखेंगे, तभी हम डिसाइड कर पाते हैं। तो जल्दी डिसाइड करने के लिए जल्दी विजिट करना बहुत ज़रूरी है।
तो जल्दी से जाइए, कॉल कीजिए,
विजिट करने का प्लान जल्दी से कर लीजिए। लेना तभी डिसाइड कर पाते हैं जब हम उस property को विजिट कर पाते हैं। कई बार हम विजिट करने में ही थोड़ा डिले कर देते हैं तो property हमारे हाथ से वो फिर निकल जाती है। तो वो देरी आप मत कीजिए, कॉल कीजिए, विजिट का प्लान कीजिए। Thank you so much.